ये माना जिंदगी है चार दिन की, कुछ कर गुजरने की हो तमन्ना, तो सदियों जैसे होते हैं ये चार दिन भी। नमस्कार, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल चेतना मंच पर, और आप देख रहे हैं अपना प्रिय कार्यक्रम मंथन। आपको तो पता ही है ना कि हमारा देश 75 वर्ष पूर्व यानी 15 अगस्त 1947 को आजाद हुआ था, पता है सबको। किंतु शायद आपको यह नहीं पता होगा कि हम 155 वर्ष पहले आजाद हो गए होते यदि हमारी एक महान वीरांगना के साथ गद्दारी नहीं हुई होती। 155 साल पहले यानी 150 साल पहले हम आजाद हो चुके होते यदि हमारी एक महान वीरांगना, हमारी शानदार बेटी के साथ हमारे ही देश के एक गद्दार ने गद्दारी नहीं की होती। चौंक गए होंगे ना आप, चौंकिए मत, मैं जो भी कह रहा हूं वो एकदम तथ्यों और इतिहास के आधार पर कह रहा हूं, तमाम सत्य के सबूतों के आधार पर कह रहा हूं। दरअसल आज हमारी महान, महान से भी महान वीरांगना ranilaxmibai की पुण्यतिथि है। आज ही के दिन यानी 18 जून 1857 को वे मात्र 29 वर्ष की उम्र में बहादुरी की तमाम चरम सीमाओं की हद तक अंग्रेजों से लड़ती हुई, युद्ध करती हुई शहीद हो गई थी। उस दिन यदि लक्ष्मीबाई के साथ गद्दारी नहीं हुई होती तो हम 1857 में ही आजाद हो गए होते। ये बात मैं पूरे विश्वास और पूरे इतिहास के तथ्यों को सामने रख करके आपसे कह रहा हूं। आज अपनी उस लाडली बेटी को याद करके मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं और मेरा पूरा चेत-, चेतना मंच परिवार उन्हें उनकी पुण्यतिथि पर सत सत नमन करते हैं। Rani लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1828 को हुआ था और मात्र 14 वर्ष की उम्र में उनका विवाह झांसी नरेश राजा गंगाधर राव के साथ हो गया था।
ranilaxmibai बचपन से ही गजब की साहसी बच्ची थी। उनकी जीवनी हमने और आपने सबने पढ़ी है, अपने बच्चों को भी हम पढ़ाते रहते हैं। आज उन्हें याद करते हुए बस मैं यह बात बता रहा हूं कि 17 जून 1857 को शुरू हुए उनके अंतिम युद्ध के दिन उनके साथ एक बड़ी गद्दारी हुई थी। हमारे ही देश के कुछ गद्दारों ने अंग्रेजों के साथ हाथ मिला लिया था और अकेली लक्ष्मीबाई ही नहीं बल्कि मेरा, आपका, हम सबका ये भारत उस गद्दारी से उस दिन हार गया था। हम अंग्रेजों से नहीं हारे थे, हम उन गद्दारों से हारे थे, अपने ही देश के अंदर बैठे हुए गद्दारों से हारे थे। दरअसल हुआ यह था कि 23 मार्च 1857 को अंग्रेजों ने झांसी पर हमला कर दिया था। 13 दिन तक चले भयंकर समर के बाद आखिरकार अंग्रेजी सेना झांसी में घुसने में सफल हो गई थी। हमारी बेटी, हमारी बहादुर योद्धा Rani लक्ष्मीबाई को झांसी छोड़कर जाना पड़ा था। झांसी से निकलकर लक्ष्मीबाई नाना साहब पेशवा, राव साहब व तात्या टोपे से मुलाकात करने कालपी पहुंची। इन सब ने मिलकर अंग्रेजों से लड़ने की एक ठोस रणनीति तैयार की। इस रणनीति में ग्वालियर की पूरी फौज ने तो हमारा साथ दिया, किंतु ग्वालियर के राजा जाजीराव सिंधिया अंग्रेजों के साथ मिल गए और इसी गद्दारी से हम उस बड़े युद्ध को, उस ऐतिहासिक युद्ध को, जब हम आजादी का एक ऐसा बिगुल बजा चुके थे कि हम 1857 में ही आजाद हो गए होते, इस एक गद्दारी के कारण हम वो युद्ध हार गए। 17 जून 1857 को रानी लक्ष्मीबाई व अंग्रेजों के बीच निर्णायक युद्ध हुआ। अंग्रेजों के कैप्टन ह्यूरोस ने ranilaxmibai को पत्र लिखकर समर्पण के लिए कहा था। समर्पण करती, अरे जाने दो गद्दारों, अरे जाने दो अंग्रेजों, समर्पण के पत्र के जवाब में हमारी योद्धा महारानी लक्ष्मीबाई युद्ध के मैदान में आकर सीना तान के खड़ा खड़ी हो गई थी।
इस युद्ध के लिए ranilaxmibai ने एक बड़ी रणनीति तैयार की थी। सेना की एक टुकड़ी को उन्होंने तय किया था कि सेना की एक टुकड़ी को वे खुद संभालेंगी और दूसरी टुकड़ी को संभालने का काम तात्या टोपे करेंगे। दुर्भाग्य से तात्या टोपे युद्ध के दौरान समय पर वहां नहीं पहुंच पाए, जिसकी वजह से ranilaxmibai अकेली पड़ गईं और अंग्रेजों की सेना के बीच घिर गईं। आखिरी दम तक उन्होंने साहस के साथ अंग्रेजों का सामना किया और बिना डरे आगे बढ़ती रही, बढ़ती रही, बढ़ती रही। इसी युद्ध के दौरान आज ही के दिन 18 जून 1857 को उन्हें शहादत मिली। हमने एक बड़ा अवसर खो दिया। इतिहास शायद ही उन गद्दारों को कभी माफ कर पाए। एक गद्दारी के कारण मां भारती गुलामी की बेड़ियों से आजाद होते होते रह गई। इस प्रकार आज भी, आज भी देश की राजनीति में सक्रिय सिंधिया खानदान की एक गद्दारी के कारण हम 1857 में अंग्रेजों को परास्त करने से चूक गए थे और एक गद्दार खानदान के कारण देश को 80 साल से ज्यादा और गुलाम रहना पड़ा था। तो समझ गए ना आप कि कोई भी एक छोटी से छोटी गद्दारी, एक मक्कारी जो देश के विरुद्ध की जाए, उससे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है, उससे कितना बड़ा अपमान हो सकता है, उससे कितनी बड़ी घात हो सकती है। 29 साल की एक बहादुर योद्धा को हमसे छीन लिया गया एक गद्दारी के कारण। एक बार फिर उस महान वीरांगना jhansikirani लक्ष्मीबाई के चरणों में सत सत नमन करते हुए अपनी बात को आज यहीं समाप्त करता हूं। आज बस इतना ही। आप अपना व अपनों का खूब ख्याल रखना, आनंद में रहना और हां, अपनों, खास अपनों, अपने गद्दारों से सावधान रहना। गद्दारी हमेशा खतरनाक होती है। आपके भीतर बैठे परमपिता परमात्मा को प्रणाम करता हूं, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। नमस्कार।